हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एनटीए के द्वारा एक ऐसा नियम लागू करने की बात हो रही थी, लेकिन वो नियम एनटीए लागू नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से आप सभी का नेट नहीं हो पा रहा है। बार बार एप्लीकेशन फॉर्म पे पैसा खर्च करके, बार बार एग्जाम के लिए दौड़ भाग करने के बाद भी आपको नेट का सर्टिफिकेट नहीं मिल पा रहा है। तो एक ऐसा नियम है जिसकी वजह से आपको नेट देखा जाए क्वालिफाई करने से एनटीए रोक दे रहा है और आपको मूर्ख बना के पैसा बार बार कमा रहा है। और चाहे ugc net हो और चाहे csir net के एस्पिरेंट्स हो, सभी लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं। तो आशा करते हैं अगर आज की वीडियो से अगर अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है तो इसके ऊपर आप लोग देखा जाए तो बात करिए, मेल करिए, देखा जाए ट्वीट करिए और यूजीसी को और एनटीए को थोड़ा सा अवेयर करिए कि आपका जो नियम था वो लागू क्यों नहीं हो रहा है। आपको बता दें कि अगर एग्जाम्पल के रूप में लिया जाए कि 100 स्टूडेंट एग्ज़ाम में नेट के बैठते हैं तो 6% का क्राइटेरिया जो लागू होता है नेट के लिए, तो इसमें से 6 लोग क्वालिफाई करते हैं नेट का एग्ज़ाम जो टॉप के होते हैं, और इसी टोटल 6 में से 6% लोगों को देखा जाए जेआरएफ दिया जाता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप दिया जाता है। अब क्या देखा जाए, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो 8 बार, 10 बार या 4 बार, 5 बार नेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं, ठीक है, स्टेटस के रूप में देखा जाए लगाते हैं और कहते हैं हम 8 बार 10 बार क्वालिफाई कर रहे हैं नेट का एग्ज़ाम। एक लोग 8 बार क्वालिफाई कर रहे हैं किसी विशेष सब्जेक्ट से और एक लोग एक बार भी क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, 2% 3% से 4 नंबर 3 नंबर से कट जा रहे हैं, देखा जाए नहीं आ पा रहे हैं मेरिट में, कट ऑफ में नहीं आ पा रहे हैं। तो इसकी इससे बहुत सारे छात्र प्रभावित होते हैं जो 8 बार 10 बार क्वालिफाई करते हैं, लगातार उनको अनुभव हो जाता है एग्ज़ाम क्वालिफाई करने का, या किसी बेहतर कोचिंग सेंटर से अपनी रणनीति लगा के प्राप्त कर रहे हैं, या इन्वायरमेंट उनका ऐसा है जो लगातार उनको प्रेरित करके देखा जाए नेट का एग्ज़ाम दिलवा के उनका सर्टिफिकेट उनको प्राप्त करा दे रहा है। इससे क्या होता है, अब मान के चलिए कि जो 6 लोग 100 लोग में नेट क्वालिफाई कर रहे हैं, उसमें 2 लोग ऐसे हैं जो रिपीट एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो ये बचा 4 ही। तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि 6 लोग जो थे उसमें देखा जाए 2 लोग पहले एग्ज़ाम दे के फिर एग्ज़ाम दे के देखा जाए वो नेट ले लेके जा रहे हैं, तो सीटें बच रही हैं 3 से 4 ही, और फिर 3 से 4 सीट के लिए ही लड़ाई रह जाती है, जिससे बहुत सारे छात्र देखा जाए नेट से वंचित रह जाते हैं। कुछ लोग तो रेपुटेशन के लिए करते हैं। सेकेंड पॉइंट आता है, रेपुटेशन को अगर छोड़ दें तो जेआरएफ की जो बात आती है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, इसके लिए भी कुछ लोग लड़ाई करते हैं और लगातार जेआरएफ के लिए प्रयत्नशील रहते हैं और जेआरएफ नहीं निकल पाता है और नेट लगातार निकलता चला जाता है जब तक एज रहता है। हमारे जानने में कई स्टूडेंट ऐसे रहे हैं जिनका मैं नेट के एग्जाम के लिए मार्गदर्शन करता आ रहा था और नेट का एग्ज़ाम उनका निकलता था, जेआरएफ के लिए प्रयत्नशील रहते थे और इस चक्कर में जेआरएफ नहीं मिला, लेकिन पाँच बार उनको नेट मिल गया और फिर एज निकल गया, जेआरएफ नहीं मिला, पीएचडी करने लगे। तो ये पाँच बार एक ही सब्जेक्ट से नेट निकला उनका, सोशियोलॉजी से, ठीक है। अब आप सोच लीजिए कि ये पाँच बार अगर निकल रहा है नेट, तो एक बार अगर निकले तो वो ज़रूरी है, पाँच बार निकले वो ज़रूरी है। समस्या क्या है कि जेआरएफ के चक्कर में निकल रहा है, इनकी इच्छा नहीं थी, इनकी इच्छा थी कि जेआरएफ निकले हमारा। तो एक नियम आने वाला था जिसमें कहा गया था कि जो लोग एक बार नेट क्वालिफाई एक सब्जेक्ट से कर लेंगे उनको दूसरी बार एग्जाम देने का मौका नेट के लिए नहीं मिलेगा। हाँ, एप्लीकेशन फॉर्म में जेआरएफ के लिए देखा जाए ऑप्शन दिया जाएगा, अगर आपने एक बार नेट क्वालिफाई कर लिया है तो आपको नेट का देखा जाए ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ जेआरएफ का ऑप्शन मिलेगा, एज अगर आपके पास है तो। लेकिन ये नियम अभी तक लागू नहीं किया गया है। कोशिश करिए कि इस पर कैंपेन शुरू हो, इस पर आप ट्वीट करिए, इस पर आप यूजीसी को देखा जाए थोड़ा अवेयर करिए, एनटीए को अवेयर करिए कि आप जो नियम पे बात कर रहे थे वो ज़मीन पे लाइए, अन्यथा बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका समय भी निकल जा रहा है और फिर आर्थिक रूप से उसको आप कमज़ोर करते जा रहे हैं सिर्फ फॉर्म पे फॉर्म देखा जाए भरवा के। ओके, तो आशा करते हैं आज की वीडियो से आप समझ गए होंगे कि ये नियम कौन सा है जिसकी वजह से एनटीए देखा जाए आपका नेट नहीं होने दे रहा है। ओके, तो आज की वीडियो इतना ही। इससे जुड़ा कोई भी आपको क्वेश्चन एक्स्ट्रा पूछना पूछ सकते हैं। और जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते, thanks for watching educational channel. और सभी आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।